Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ कुलचों की रेसिपी शेयर करेंगे। आप इसे सफ़र में भी बनाकर ले जा सकते हैं और बहुत आसानी से ये बनकर तैयार हो जाते हैं। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम एक बर्तन लेंगे, उसमें दो कटोरी हम मैदा लेंगे। मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए और इसमें डालेंगे चार चम्मच दही। यहाँ पर हमने घर का ही दही लिया है और खाने वाली चम्मच से ही चार चम्मच हमने इसमें दही डाल दिया है। एक चम्मच डालेंगे बेकिंग पाउडर और आधी चम्मच डालेंगे बेकिंग सोडा और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, सरसों का तेल आप बस मत लीजिएगा। और आधा चम्मच यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है। अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। चलिए तो पहले हम इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। एक साथ पानी मत डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार करेंगे। ये देखिए डो हमारा हो गया तैयार। अच्छे से मसल कर इसको हम चिकना करेंगे और ये थोड़ा सा अभी हाथों में चिपक रहा है। थोड़ा सा ऑयल लेंगे और वापस से इसको गूंथ कर हम चिकना कर लेंगे। ये देखिए डो हमारा कुलचों का तैयार हो गया। 10 मिनट के लिए इसे हम ढक कर रख देते हैं। 10 मिनट बाद इसके हम कुलचे बनाएंगे। 10 मिनट हो गए और ये देखिए डो हमारा बिल्कुल तैयार है। अब हम इसके गोले बना लेंगे और इतने डो में हमारे चार कुलचे बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए चकला लेंगे और चकले पर कुलचे को बेलेंगे। लोई बना लेते हैं और इसको बेल लेते हैं। आसानी से ये बिल जाता है और अगर ये आपसे नहीं बिल रहा है तो आप थोड़ा सा इस पर मैदा डाल लीजिए। और ये हमने थोड़ी सी इस पर कलौंजी लगा दी है, हल्के से बेलन से और बेल देंगे जिससे कलौंजी हमारे कुलचे पर चिपक जाए। गरम तवे पर कुलचे को डालेंगे और साइड से हमने इस पर थोड़ा सा पानी डाल दिया है। और कुलचा डालने के बाद गैस की फ्लेम आप लो कर दीजिएगा। लो फ्लेम पर इसे 30-40 सेकंड के लिए पकने दीजिएगा। 30-40 सेकंड बाद कुलचे को पलट देंगे।
और दूसरी साइड से भी बिल्कुल उसी तरह से कुलचे को सेकेंगे। साइड से पानी डाल देते हैं। पानी डालने से स्टीम बनेगी और कुलचा हमारा अच्छे से सिक कर फूल जाएगा। ढक देते हैं 30-40 सेकंड के लिए। और देखिए चेक करते हैं, कुलचा हो गया बनकर तैयार। प्लेट में निकाल लेते हैं और ये देखिए कितना बढ़िया कुलचा हमारा बनकर तैयार हुआ है। हल्का सा इस पर बटर लगा लेते हैं। आप इसे छोले या मटर किसी के साथ भी सर्व करिए। और ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, ये भी हम आपको दिखाते हैं। आप इसे सफ़र में भी बनाकर ले जा सकते हैं। ये बहुत लंबे समय तक इसी तरह से सॉफ्ट रहने वाला है। हमने इसे मटर के साथ सर्व किया है। तो आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.